नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज एक बहुत ही अच्छा सा ट्यूटोरियल आप लोगों को देंगे, आ, कोशिश करेंगे समझाने का। जैसे कि बहुत सारा क्वेश्चन हमारे पास आया है, तो difference between compression and limiter, ये बहुत एक बड़ा क्वेश्चन है। तो इसको थोड़ा कैसे हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे और इसका मतलब क्या है, बेसिकली लिमिटर मतलब क्या है और Compressor मतलब क्या है, तो हम थोड़ा कोशिश करते हैं आप लोगों को समझाने का। हम ये दो लिए हैं, इसको पहले बंद करके रखते हैं, इसको ऑफ करके रखते हैं। हम लोग जो सीखा है चैनल में, जो सीखा है Compressor क्या करते हैं ना, पर्टिकुलर जो जगह डायनेमिकली काम होता है, जो जगह थोड़ा सा कम में आया है, मतलब सिग्नल थोड़ा कम आया है, उसको लेवलिंग कर देता है, और जो ज़्यादा आया है उसको थोड़ा सा बैलेंस कर देता है। जैसे कि अगर हम लोग कुछ देखेंगे इस टाइप का कुछ होगा, जैसे कि एक सिग्नल है, एक सिग्नल है, एक सिग्नल है, एक सिग्नल है, ऐसे ऐसे करके जो सिग्नल ज़्यादा आ गया, जो सिग्नल कम हो गया, तो अगर हम लोग Compressor लेवल ऐसा करेंगे तो वो क्या करेगा, इसका नज़दीक लेकर चला आएगा, इसको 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 थोड़ा काट देगा, ये भी थोड़ा काट देगा, इसको थोड़ा सा बढ़ा देगा, इसको काट देगा और इसको थोड़ा सा बढ़ा के ऐसा कर देगा। तो ये Compressor करते हैं। तो एक जगह में कंप्रेस ठीक से गाना को कंप्रेस कर देते हैं, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है किसके ऊपर ना, थ्रेशोल्ड पॉइंट के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि हम लोग यूज़ करते हैं ना two is to one, three is to one, four is to one, और उसका जो थ्रेशोल्ड पॉइंट जो है, ये रेशियो के बारे में बोल रहे हैं। और थ्रेशोल्ड पॉइंट होता क्या है Compressor के अंदर, जैसे कि ये अगर Compressor हम लोग खोलेंगे तो इसके अंदर क्या होता है, पहले थ्रेशोल्ड एडजस्ट करना पड़ता है, minus twenty D B. Minus twenty D B के हिसाब से अगर हम लोग two is to one ratio रखेंगे तो क्या होगा, माइनस ट्वेंटी डी बी का ऊपर अगर बढ़ जाएगा तो वो क्या करेगा, हम थोड़ा सा इसमें ये मान लीजिए ये माइनस ट्वेंटी डी बी है, ठीक है, ये माइनस ट्वेंटी डी बी इसका पीक, ठीक। अब इसको लिख देते हैं माइनस ट्वेंटी। अभी इसका ऊपर अगर थोड़ा सा बढ़ जाएगा, मतलब इसका ऊपर अगर वॉल्यूम चला जाएगा, जैसे कि इसको ऐसा हम कर देते हैं, ऐसा कर देते हैं, मतलब इसको ऊपर चला गया वॉल्यूम माइनस ट्वेंटी, तब तो Compressor ऑन हो जाएगा। तो उसका किसका ऊपर काम करेगा ना, ये जो हम लोग दिए हैं टू इज टू वन, मतलब क्या है, अगर ट्वेंटी डी बी के ऊपर जाएंगे जाएगा साउंड टू इज टू वन का हिसाब से, जैसे कि दो भाग से एक भाग कम कर देना है, तो क्या करेगा, इसको थोड़ा सा ये आधा कर देगा, आधा करके ये जगह को हटा देगा, इसको टू इज टू वन बोलता है। उसके बाद अगर ये फोर इज टू वन करेंगे तो इसको चार टुकड़ा कर देंगे, तो इसको हटा देंगे।
Four is to one, एक मतलब जितना हम लोग परसेंटेज के हिसाब से बढ़ाएंगे, जैसे कि three is to one, four is to one, five is to one, तो तब क्या होगा, वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ते जाएगा। मतलब क्या होता है, देखिए जब हम लोग ये अगर हम लोग टू इज टू का हिसाब से अगर करेंगे तो ये आधा हो गया, और इसको ये यही सिस्टम को अगर हम लोग थ्री इज टू वन में करेंगे तो ये तीनों अलग अलग हो गया। तो क्या होगा, ये छोटा सा छोटा सा निकल रहा है, तो ये तो ये तो ये तो रह रहा है, ये भी रह रहा है। तो फोर इज टू वन में एक ही सिस्टम में, मतलब एक ही वेट में इसको अगर चार टुकड़ा कर देंगे तो दो तीन चार हो गया, एक दो तीन चार, तो इसको हटाएंगे तो ये भी थोड़ा सा बढ़ गया, मतलब ये भी रहेगा, ये भी रहेगा, ये भी रहेगा। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, जैसे कि जितना हम लोग रेशियो बढ़ाएंगे उसका हिसाब से थोड़ा सा डीबी भी बढ़ जाएगा, डीबी बढ़ जाएगा। नॉर्मली नॉर्मली उसका हिसाब से, रेशियो के हिसाब से डीबी बढ़ जाएगा। तो ये है Compressor का नेचर। और उसमें क्या है, अटैक रिलीज जो बाकी सिस्टम है वो हम एक्चुअली इसका अंदर घुसेंगे नहीं, क्योंकि क्या है, Limiter और Compressor का डिफरेंस समझाने के लिए हम ये ट्यूटोरियल कर रहे हैं। तो अभी क्या है, अभी हम लोगों को एक थ्रेशोल्ड पॉइंट करना है और ये भी जानना है किस जगह से किस कौन सा कौन सा जगह से Limiter देना चाहिए और कौन सा कौन सा जगह से Compressor देना चाहिए। देखिए Compressor जो है ऑलमोस्ट ऑल टाइप का, जैसे कि हार्ड Compressor होता है, लो Compressor होता है, सभी सभी टाइप का ट्रैक में हो सकता है। जैसे कि ड्रम में दे, दे सकते हो, बास गिटार में दे सकते हो, ऐसा टाइप का हो सकता है। और गाना का नेचर का हिसाब से, जैसे कि गाना एक जैज़ आप लोग बना रहे हो, जैज़ Music कर रहे हो, तो जैज़ Music में उतना हार्ड Compressor नहीं होगा, सबसे कम Compressor होगा। अगर पॉप बजा रहा है तो पॉप में थोड़ा सा हार्ड Compressor करना पड़ेगा, थोड़ा सा हल्का करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। तो रॉक बजा रहा हो और भी हार्ड करना पड़ेगा। तो ये गाना का नेचर से आप लोगों को डिसाइड करना पड़ेगा किस टाइप का Compressor हम लोग यूज़ करेंगे। मगर Compressor का जो सिस्टम है, जो जो मैकेनिज्म में वो चलता है, वो रेशियो के हिसाब से चलता है। अटैक और रिलीज तो हम समझाया है, दूसरा ट्यूटोरियल देख लेना, हमारा चैनल में बहुत सारा ट्यूटोरियल है, इसका ऊपर हम समझाया है, जैसे कि Compressor कैसे काम करते हैं। तो बहुत टाइप का Compressor भी होता है, उसका रेशियो अलग-अलग करके हम लोग सेट कर सकते हैं। तो मेन पॉइंट हम लोग जो बोल सकते हैं वो है रेशियो, और इधर जो है मेकअप वॉल्यूम, मेकअप गेन, हम लोग कितना मेकअप रख सकते हैं, मेकअप गेन कितना करेंगे। तो अगर हम लोग देखेंगे Compressor लगाने का बाद Two is to one, three is to one, four is to one, कोई भी अगर हम लोग करेंगे, करने के बाद अगर थोड़ा सा कम हो जा रहा है गेन, तब हम लोग बढ़ाएंगे। मगर कुछ कुछ जगह में होता क्या है, लिमिटर और Compressor, Compressor करने के बाद हम लोग जब लिमिटर देंगे तो लिमिटर क्या करता है, लिमिटर ओवरऑल मतलब इसका कोई रेशियो नहीं है, इन्फिनिटी कोई रेशियो के अंदर ये पड़ता नहीं है। इनपुट कितना आ रहा है वो आउटपुट कितना करोगे, और क्लिप को काट देगा, वो क्लिप को आने ही नहीं देगा। यह है लिमिटर। और Compressor में क्या होता है, Compressor में आप जो रेशियो सेट करोगे और जो थ्रेशोल्ड सेट करोगे उसका हिसाब से कंप्रेस होता है, उसका हिसाब तक हिसाब से काम करता है। तो वो ऑलमोस्ट ओवरऑल सभी ट्रैक में Compressor देना चाहिए, आ, थोड़ा सा हल्का करके देना तो चाहिए। और लिमिटर हमारा हिसाब से, आ, जैसे कि हम आ, आप लोगों को पहले भी बोल चुका है, अगर आप लोगों को लिमिटर यूज़ करना है तो लास्ट ट्रैक में लिमिटर यूज़ करो। जैसे कि ये जो जो राउटिंग हो रहा है, जैसे कि जो स्टीरियो आउट से जा रहा है, इसके ई बटन को क्लिक करके इसमें जो इफेक्ट लेना है लेना है, कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट में आप लोगों को मैक्सिमाइजर यूज़ कर देना पड़ेगा। तो मैक्सिमाइज़र आप लोग यूज़ करोगे तो इसका जैसे कि वेव्स का एक मैक्सिमाइज़र इसको लगा सकते हो, बहुत अच्छा है। मतलब इसमें क्या होता है, थ्रेशोल्ड आउटपुट और उसका हिसाब से आपको इधर देखना पड़ेगा इसमें पीक कितना आ रहा है। जैसे कि अगर हम लोग चलाएंगे तो ये हम इसको आ, ये करके दिखाएंगे, जैसे कि आप लोगों को टेस्ट करके दिखाएंगे, तो क्या जो हम बोल रहे हैं उसके हिसाब से टेस्ट करेंगे। तो लास्ट में हम लोग किस लिए देंगे ना, लास्ट का जो आउटपुट आ रहा है, ठीक है ना। जैसे कि कंप्यूटर को आप हम लोग बोल रहे हैं जितना सारा मिडी नोट है सबको डिलीट कर दो, जितना सारा मिडी नोट है सभी का 20% वॉल्यूम बढ़ा दो, जितना सारा मिडी नोट है सभी का 30% वॉल्यूम रिडक्शन कर दो, तो वो करेगा। ऑल ओवर का ऊपर देख देखता है वो, टोटल का ऊपर। इस इसलिए इसका कोई रेशियो नहीं है, थ्रेशोल्ड नहीं है, जस्ट ओनली इन्फिनिटी लेवल का हिसाब से चलता है। और जो पीक वॉल्यूम होता है, जैसे कि जो पीक कभी-कभी होता है क्या, हम लोग जब एक्सपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट का टाइम पर देखते हैं पीक आ जाता है, जैसे कि इधर रेड मार्किंग हो जाता है। तो बेस्ट अगर आप लोग एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो माइनस ट्वेल्व माइनस इलेवन का अंदर रखने का कोशिश करो, बहुत अच्छा होगा। और क्लियर, जैसे कि जो साउंड आप लोग यूज़ कर रहे हो, जो सिग्नल आप लोग दे रहे हो सभी का अगर वीएसटी से बजा रहे हो तो क्वालिटी वाला वीएसटी यूज़ करना कोशिश करो, जिसका टोन्स बहुत अच्छा है, ऑलमोस्ट एकोस्टिक का जैसा है, तो वो यूज़ करो, उसमें बहुत अच्छा होगा। तो अभी हम लोग इसको इसको ऊपर टेस्ट करेंगे, इसको थोड़ा सा ऑफ करके रखते हैं। अभी हम लोग टेस्ट करेंगे क्या ना, इसका इसका पहले Compressor को ऑफ करके, Compressor ऑफ है, Compressor ऑन करेंगे तो क्या आ रहा है पहले हम लोग देखेंगे।
बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो, बैठो न दूर हमसे।
कुछ नहीं है इसके अंदर, EQ भी नहीं किया है, जस्ट ओनली नॉइज गेट किया है। अभी हम लोग क्या करेंगे, पहले वेव्स का नेचर को देख देख लेंगे। तो देखिए वेव्स का नेचर जो है, ये जो इसका जो डेंसिटी है, इसका जो लेवलिंग है, ये थोड़ा कम है। मतलब अगर माइनस फिफ्टीन हम लोग माइनस ट्वेंटी, इधर माइनस ट्वेंटी दिया है शायद, एक मिनट देख लेते हैं, माइनस ट्वेंटी दिया है, माइनस ट्वेंटी अगर इसको सेट हम लोग कर देंगे तो माइनस ट्वेंटी के हिसाब से अगर जो बढ़ जाएगा, जो कम होगा उसका हिसाब से फिफ्टी परसेंट हम लोग दिए हैं तो एक भाग बढ़ जाएगा। और ये जो है ये भी थोड़ा कम है, और ये जो है ये अगर माइनस ट्वेंटी के ऊपर हो गया है थोड़ा सा कम हो जाएगा, उसका जितना परसेंटेज ऊपर हुआ है उसका फिफ्टी परसेंट कम हो जाएगा। तो अभी देखते हैं सुनकर Compressor ऑन करके, इसको ऑन कर देते हैं, इसको इनेबल कर देते हैं, अभी चलाते हैं,
बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो, बैठो न दूर हमसे, देख
ऑफ करते हैं, बाईपास कर, ये था, ठीक है, समझ गया। थोड़ा सा क्या हुआ है, जो जिसका लेवल कम है उसका वो बढ़ गया है, जिसका बढ़ गया, जिसका कम बढ़ गया और जिसका ज़्यादा है वो कम हो गया। एक नंबर। दो नंबर पॉइंट जो है, इसको अगर हम लोग लिमिटिंग करेंगे, अगर ट्रैक से करेंगे तो ट्रैक से करेंगे, मतलब सिंगल ट्रैक में अगर करना है तो लिमिटर देना है, अगर मल्टीपल ट्रैक्स का करना है तो आपको मैक्सिमाइजर देना है। तो मल्टीपल ट्रैक्स में ही हम लोग करेंगे, तो इसीलिए हम इसको थोड़ा सा हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं, क्योंकि लिमिटर के अंदर कोई, ये जो लिमिटर हम लोग लिया था इसका कोई मतलब लिमिटेशन है ही नहीं, इनपुट और आउटपुट। इसको भी लगा के देख लेते हैं, जैसे कि इसको लिमिटर पहले बाईपास करते हैं, चलाते हैं,
बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो,
अभी ऑन करते हैं, तो क्या कर दिया, थोड़ा सा अप कर दिया है, थोड़ा सा, थोड़ा सा, मतलब जो Compressor होके जो साउंड निकल रहा था, जो राउटिंग हो रहा था, उसको पूरा खींच के थोड़ा सा अप कर दिया। तो कितना मैं अप कर दिया, minus two point one D B में अप कर दिया है। हम लोग चलाते हैं, देखते हैं, फिर भी ऑफ, फिर एक बार ऑफ करके देखते हैं,
बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो, बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो, किस्मत से मिल गए हो, मिलके जुदा न हो।
चल रहा है। अभी Compressor कुछ काम नहीं कर रहा, हम जीरो डीबी कर देते हैं, अभी लिमिटर दे दिया है, three point nine, one point six, minus one point one, समझ पा रहा तो चेंज हो रहा है, मतलब minus one point one D B जब पीक में जा रहा है, minus one point one D B, minus two point two, ऐसा टाइप का वो कर रहा है। अगर इसका ज़्यादा हम लोग चाहिए, हम लोगों को चाहिए तो आउटपुट हम लोगों को बढ़ना पड़ेगा, मगर हम सजेस्ट नहीं करेंगे आप लोगों को आउट जीरो डीबी के ऊपर करने का, ये सजेस्ट नहीं करेंगे लिमिटर में। तो इसको थोड़ा सा हटा देते हैं, हटा के हम लोग क्या करते हैं, इसको नो इफेक्ट करके जो हम लोगों को आ, मतलब मास्टर ट्रैक जो है उसको उसको लेके हम लोग देखेंगे। आ, इधर देखेंगे, इसको हम लोग एनेबल कर देते हैं। अभी हम लोग चलाएंगे, चला के हम लोग इसको चेंज करेंगे।
बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो।
ये जगह को फॉलो कीजिएगा।
बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो।
देखिए थोड़ा सा सिग्नल आ रहा है, minus one point three,
किस्मत से मिल गए हो, मिलके जुदा न हो।
minus four point five,
मेरी क्या खता है, होता है ये भी के ज़मीं से कभी।
minus nine. तो ये जो, ये जो, अ, सिग्नल आ रहा है इधर माइनस टू रिलीज सिग्नल जो आ रहा है और आउट क्लियर, आउट क्लीनिंग जो हो रहा है, तो ये जो, ये जो minus six point, minus six दिया है, तो इसको अगर हम लोग माइनस फाइव, फाइव कर देंगे, माइनस फाइव ही करते हैं, माइनस फाइव कर दिया, sorry minus point five, point five, अभी चलाते हैं,
बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो।
माइनस वन पॉइंट वन।
बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो। किस्मत से मिल गए हो, मिलके जुदा न हो। मेरी
अभी इसका ग्राफ आप लोगों को दिखाएंगे जैसे कि वो चल रहा है। अगर इसको हम लोग लिमिटिंग में जाएंगे तो एक ग्राफ देखने के लिए हम लोगों को यूज़ करना पड़ेगा फैब फिल्टर का प्रो एल। इसको अगर हम लोग यूज़ करेंगे तो हम लोग ग्राफ देख पाएंगे, जैसे कि Compressor हम लोग कितना माइनस में रखना चाहते हैं और कितना प्लस में रखना चाहते हैं। तो पहले हम लोग चलाते हैं, कोई क्लिप आ रहा है कि नहीं आ रहा है पहले देख लेते हैं।
बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो।
कोई क्लिप नहीं आ रहा है, थोड़ा सा बूस्ट कर रहा है,
बैठो न दूर हमसे, देखो खफा न हो। किस्मत से मिल गए हो, मिलके जुदा न हो।
अभी क्लिप आ रहा है।
मेरी क्या खता है।
तो ये हम लोग दिया है। और इधर क्या है, कितना डीबी है, माइनस फोर्टी एट डीबी। और इसका जो, इसका जो मीटर, मीटर लेवल है, जो आउटपुट, आउटपुट जो है, इसको, इसको हम लोग जीरो डीबी में ये है। तो हम लोग क्या किया है, जो फिल्टरिंग होके आ रहा है उसको हम लोग प्लस सिक्स में बूस्ट किया है। प्लस सिक्स में बूस्ट क्यों किया है ना, ओवरऑल को थोड़ा सा प्लस सिक्स में दिया है जब तक कोई भी क्लिप ना आए, ऊपर का, ऊपर का कोई क्लिप ना आए। अगर क्लिप बाहर तो निकलने नहीं देगा, क्योंकि क्या है, Limiter ऐसे ही करते हैं, जो क्लिप है उसको थोड़ा सा काट देते हैं, क्लिप को नहीं रखते हैं। तो लास्ट में अगर Limiter लगाओगे तो ओवरऑल जो सिस्टम चल रहा है, पूरा कंप्लीट जो ट्रैक चल रहा है, वो ट्रैक को लेके आप लोग बहुत आ, मतलब बहुत कुछ आ, खेल सकते हो, बहुत कुछ देख सकते हो। क्योंकि क्या है, एवरी ट्रैक में अगर लिमिटर हम लोग लगाएंगे तो क्या होगा, ट्रैक का नेचर थोड़ा चेंज हो जाएगा, फ्रेशनेस का जो है मतलब सिग्नल फ्लोइंग जो सिस्टम है, पहले लिमिटर यूज़ हुआ है, लास्ट में भी लिमिटर यूज़ कर रहा हो, तो इसका हिसाब से आप लोगों को आप लोग आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे क्या हो रहा है ये। इसको आइडेंटिफाई करने के लिए आप लोगों को लास्ट में अगर ग्राफ देखना है तो फिल्टर का प्रो एल यूज़ करो, प्रो एल टू बहुत अच्छा, हम हमारा बहुत फेवरेट है ये, और नहीं तो मैक्सिमाइजर यूज़ करो, तब आप लोगों को पता लगेगा ये लिमिटर का क्या आ, मतलब रिक्वायर किस लिए रिक्वायरमेंट होता है और Compressor का किस लिए रिक्वायरमेंट होता है। इसीलिए ऑलमोस्ट ऑल ट्रैक्स में Compressor यूज़ होता है मगर लिमिटर नहीं यूज़ होता है, लिमिटर मैक्सिमाइजर नहीं नहीं यूज़ होता है। तो अच्छा रिकॉर्डिंग कर, अच्छा मिक्सिंग करने के लिए आप लोगों को ये देख के चलना पड़ेगा। आ, वीडियो कैसा लगा आप लोग थोड़ा सा बोलिएगा और कमेंट कमेंट में लिख दीजिएगा कैसा लग रहा है। और ये जो हमने बोला है ये प्रैक्टिकली आप लोग कर पा रहे हो कि नहीं पा रहे हो, ये भी देखना है, एक नंबर। और दो नंबर है, कोई भी अगर क्वेश्चन रहेगा तो हम उसके लिए वीडियो बना देंगे और समझा देंगे, जैसे कि एकदम नीट एंड क्लीन जो जो है उसका हिसाब से सिग्नल फ्लो कैसे हो रहा है उसके हिसाब से समझा देंगे। तो वो चार्जेबल पड़ेगा, क्योंकि हमारा जो नंबर अभी देख रहा है स्क्रीन पे जो आ रहा है, इसमें पहले व्हाट्सअप करना पड़ेगा, उसके बाद हम चार्ज बताएंगे, वो एग्री हो होने से तब हम वीडियो बनाएंगे। आ, और बाकी तो है हमारा रिक्वेस्ट है, जो चैनल में हमारा नया है वो थोड़ा हमारा चैनल को सब्सक्राइब करे और पूरा जितना सारा वीडियो है उसको देखिए, आ, काम सीख जाओगे। जितना सारा वीडियो है सेवन हंड्रेड का, सेवन हंड्रेड फिफ्टी का ऊपर वीडियो है, थोड़ा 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 करके काम सीख जाओगे। कोई भी क्वेश्चन रहेगा तो व्हाट्सअप करो हमको, हम वीडियो बना देंगे। आज के लिए यही काफ़ी है, यही ठीक है। उम्मीद करते हैं आप लोग आप लोगों को ये वीडियो पसंद होगा। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video.